नमस्ते दोस्तों आज सुनिए सुप्रसिद लेखे का मालती जोशी जी की कहानियों की शेंखला में उनकी लिखी हुई कहानी बेटे की माँ तो शुरू करते हैं कहानी ये रिष्टा भाईया के ससुर जी ने ही तै किया था अम्मा ने एक तरह से ये भार उनके ही सिर डाल दिया था और कहती भी तो किस से भाईया तो इस काम के लिहासे बहुत छोटे थे उनका अनभव ये कितना था जी जा जी थे जो दिनराथ अपनी ही शान बगहरा करते थे अम्मा पर जब तब एहसान जताते रहते कि उनकी बिटिया का हाथ थाम कर उन्होंने उपकार किया था वो ये भूल जाते थे कि दीदी की शादी बाबू जी के सामने हुई थी और उसमें बाबू जी ने अपने हैसियस से ज़्यादा ही खर्ज कर डाला था चाचा जी की लीला तो और भी न्यारी थी एक ही शहर में रहकर महीनों शकल नहीं दिखाते थे हाट बजार में मिलते तो हालचाल पूछने से कतराते थे कि कहीं कुछ लेना देना न पड़ जाए लेकिन जान पहचान वालों के सामने ये दिखावा जरूर करते थे कि स्वर दोनों की शादी के लिए इन दोनों का कोई एहसान नहीं लिया जाएगा भाया के लिए तो खेर कोई समस्या ही नहीं थी उन्हें नौकरी बात में मिली रिष्टे पहले से याने लगे थे सवाल तो मेरा था अम्मा को बस मेरी शादी की चिंता ही गुनकी तरह खाये जा रह किसी तरह इस लड़की के लिए एक वर्ट जुटा दीजिए तो मैं फुरसत हो जाऊं। आपकी बेटी के सिर्भी कोई भार नहीं रहेगा। बिचारे पांडे जी समझ गए कि ये बहन जी का अन्रोद नहीं है आदेश है। एक तरह से शादी की शर्टी ही है। बेचारी अपनी बिटिया के लिए जूते चटका कर हलकान हुए जा रहे थे। अब ये एक और जिम्मेदारी सिर्भ पर आ गई। अपनी लड़की के लिए वर्ट खोजना फिर भी आसान है। आपको अपनी हैसियत का आउकात का पता होत लड़का उनी के शहर कानपूर का था, अंग्रेजी में गूर्ड मेडलिस्ट, M.A.P.H.D. अपना मकान घर में केवल भाई-भावी। मकान भी दो हिस्सों में बटा हुआ। जब मरजी हो किराइदारों से खाली करवा कर अलग रहस्ती बसा लो। इतना अच्छा रिष्ट बात ते हो गई तो खुश हो गए कि परचय अब रिष्टे में बदल जाएगा। हम लोग किसी तयारी से नहीं गए थे, फिर भी चाचा जी ने लड़के को 101 रुपए देखकर शगुन कर दिया। उनकी भावी ने मुझे एक साड़ी दी, सगाई के लिए साइड ढूने की बात थी तो उनके भावी बोले, मैं इन धकोसलों में विश्वास नहीं करता, बात तो होई ही गई है, अब आप शादी की तैयारियां कीजिए, सब लोग बहुत खुशते, ऐसे सुलजे हुए इनसान आशकल कहां मिलते हैं। दीवाली के बात पहले दो महुटों पर शाद की डूरा भेजा, मेरी सस्राल से भी सामान आया, शुरू शुरू में हम लोग पत्र भी लिखते थे, भहिया एकार बार हो भी आये थे, फिर देखा कि अम्मा को ये सब अच्छा नहीं लग रहा है, तो सैयम कर लिया, तीन-चार महीनों की ही तो बात थी, जून के अंत में भावी कर जल्ट आ गया था, इंग्लिश में गोल हो गई थी, भहिया बहुत बिगड़े, मैं तो इंग्लिश लिटरिचर देख कर ही री जाता, नहीं तो आजकल भी ये पास लड़कियों को पूछता कौन है, उन्होंने फौरण अपने होने वाले बैनोई को पत्र लिखक कि समय निकाल कर सुष्मा को थुड़ा कोच कर दे, मेरे लिए ये प्रतिष्ठा का प्रश्ण है, तब भाईया कहां जानते थे कि वे अपने ही पैरों पर कुलहारी मार रहे हैं, अम्मा के उत्साह का अंतनी था, अपना गठिया वाद सब भूल कर वे तैयारी में जुट ग जर में आता, उनके सामने वे अपना बकसा खोल कर बैठ जाती, उनकी प्रिशंसा पाकर खुश होती, बाबुजी की मृत्ति के बाद पहली बार उन्हें इतना खुश देखा, फिर उस खुशी को पता नहीं किसकी नेचर लग गई, श्राध्धों तक तो अम्मा दमसादे बैठी रही, पर नवरात्री के शुरू होते ही वे हरकत में आ गई, और वो जरूरी भी था, दो-दो शादियां थी, कोई मजाक नहीं था, उन्होंने फॉरन भाबी के पिता को पत्र लिखा, कि वे कैसा इंतचाम कर रहें, कितनों का कर रहें, लिखकर भेजें, ताकि रात में महिलाएं होंगी, क्या उनकी अलग व्यवस्था करनी होगी, अम्मा ने लगातार कोई तीन-चार चिठ्थियां लिखी होगी, पर कोई उत्तर नहीं आया, फिर टेली ग्राम दिये गए, पांडे जी तो उसे भी पी गए, पर राजश के भाई साहब का एक दो बुक कराना होता है, एन समय पर ना तो हलवाई मिलते हैं ना बैंड वाले, शामियाने तक बुक हो जाते हैं, हार कर अम्मा ने जीजा जी को कानपुर बेचा कि ठीक से सारी बात तै करके आएं, किया धरा तो उन्होंने कुछ भी नहीं, उल्टे आते ही बरस पड़े, ऐसी पांडे जी तो हमें देखकर सीधे दिल्ली खिसक लिए, बोले कोई जरूरी सेमिनार है, उनके भाई साफ बुकार का भाना बना कर कमरे में दुबग गए, बस एक भावी थी जो हमें घंटे भर बाद चाय नाश्ता करवाती रही, जैसे मैं मा सिर्फ पेट भरने के लिए ह पांडे जी को साथ ले लेते, वा, क्या कहने है, अरे आपके पांडे जी के यहां तो हमें किसी ने पहचाना तक नहीं, सुष्मा ने भी नहीं पहचाना, कहा तो दर्वाजे से टरका दिया, कह दिया कि पांडे जी तीन चाय दिन के लिए बनारस गहे हैं, जब वे लोट आ तब आईएगा, कसा मैं मुझे जो अब मैं उनके दर्वाजे थूगने भी जाओ, अम्मा तो सस्मुझ डर गई, जीया जी इस अपमान का बदला भहिया की शादी में जरूर निकालेंगे, इसमें संदे नहीं था, फिर अम्मा ने चिरौरी करके चाचा जी को बेजा, अबर सचमुझ बहुत भयारक थी, अंग्रेजी साहिते पढ़ते पढ़ते सुश्मा और राजेश एक दूसरे को कप पढ़ने लगे थे, किसी को पता ही नहीं चला, जब पता चला तब बहुत देर हो चुकी थी, समझाने मुझाने के सारे प्रयास्मिफर हो गए, और फिर एक दिन किसी मंदिर में फिरे लेकर इन लोगों ने वो विशही समात कर दिया, पांडे जी बेचारे क्या कहते, बस चाचा जी से एक शमा मांगते रहे, लेकिन राजेश ने साफ कह दिया, सगाई बगेर तो हुई नहीं थी, I was not legally bound to her, अगर सगाई हो भी जाती तो भी क्य का फरक पढ़ना था, मन क्या कभी इन बंधनों की परवा करता है, सुशमा कोई सगाई का बंधन कहा रूप पाया, अम्मा तो गुस्से में पागल हुई जा रही थी, उस दिन भहिया जैसे ही काम से लोड़ते वे उन पर तूट पढ़ी, और पढ़ा लोंगे जी, पता नह कानी जी को कहां की कलेक्टरी दिलवानी थी, अरे नहीं आती थी अंग्रे जी तो न सही, हिंदी में बात करती तो क्या तुम छोटे हो जाते, और अब चार लोग सुनेंगे तो कितनी इज़द बढ़े की, चुडएल सबके मुँपर जाड़ू फेर कर चली गई, भहिया हत बुद्ध से अम्मा का प्रलाब सुनते रहे, उनकी समझ में उसका सिर्पैर कुछ भी नहीं आ रहा था, बड़ी देर बाद उनको पता चला की माजरा क्या है, और वे पत्थर हो गए, मैंने सोचा था कि उनकी प्रत्क्रिया भी अम्मा की तरह विस्फोटक होगी, पर वे बुद्ध बने बैठे रहे, थोड़ी देर बाद बिना कहे सुने बाहर चले गए, बारे घंटे बाद उनका अक्षत विक्षत शरीर ही वापस लोटा था, इस अपमान को इस लज्जा को वे बरदाश्ट नहीं कर पाए, और रेल के सामने कूद गए थे, मरना तो मुझे भ साल गोजरते जा रहे हैं, उम्र मुठी से रेत की तरह फिसलती जा रही है, और मैं कि वहीं खड़ी हूँ, जहां 25 साल पहले खड़ी थी, ट्रिंग ट्रिंग ट्रिंग, एक साथ पतानी कितनी घंटियां बज उठी थी, तंद्रा तूटी तो देखा, कंडेक्टर कान के पा इसलिए उतरदे समय कितनी फक्तियां सुननी पड़ी, आज कल तो लेडीज भी भांग पत्ती खा कर चलने लगी हैं, अरे किसी के ख्यालों में खो गई होंगी, इस उमर में, शरम से मैं गड़ गई, रास्ता चलते हुए भी जैसे ये आवाजी मेरा पीछा करती रही, और म बुन बुनाते मन को मैंने ठीक से टटोला तो इस्तब रह गई, मुझे ज़्यादा वो उम्र वाला फिक्रा ही चुभा था, गोया 43 साल की उम्र में कोई किसी के ख्यालों में डूबी नी सकता, अगर ये सच होता, तो क्या मैं अतीत को इतनी बारीकी से याद रख पाती, क् अतीत के चल्चित्रों में जो बार बार जहाक रहा था, मुझे ज़गजोर रहा था, वो चेरा किसका था, राजेश का ही तो था, और इतने दिनों में मैं ये भ्रम पाले हुए थी कि मैं सब कुछ भूल चुकी हूँ, वक्त का तकाजा भी वही था, इस उमर में कितनी हिका आरस से कहा था उस लड़की ने, जैसे किसी को याद करने का ठेका सिर्फ यौवन नहीं ले रखा हो, और टैतालिस साल की उमर में क्या कोई बुढ़ा हो जाता है, खैर उसका भी क्या दोश है, मेरा सूखा शरी, रूखा चेरा और खिचड़ी बाल देकर अकसर ही लोग मु पर अम्मा कभी कुछ ने कहती, उन्हें अपना ही रोना रोने से फुरसत नहीं मिलती, दिन भर बिसूरना और उसांस भरना, उनके पास बस यही दो काम रह गए हैं, अम्मा तुम्हें वो मिसेज अहिरवार याद है न, उस दिन पार्टी में आई थी, खूब याद है, और महीने पुरानी बाद भी उनके जहन में अब तक ताजा है, पहली बार घर में किसी को बुलाया था, जश्ट मनाने का तो कभी मौका ही नहीं आया, सब पीछे पड़ी रहती थी, उपर छट पर बरसाती नुमा एक कमरा बनवाया था, उसी का बहना लेकर सब को चाय पर बु पर जब सारी टीम मदद करने के बहाने चौके में गुसा ही, तो मैं समझ गई कि आज रात अम्मा का उपवास रहेगा, एक बुल पानी भी वो नहीं पीएंगी, सब के जाने के बाद रात को मैंने बरतन समेटे, महरी तो कभी घर में थी ही नहीं, अपने आप ही सब कुछ क तो घर में रोज रोज पार्टियां होती, तब भी क्या अम्मा ऐसे ही जीखती, दूसरे एक शर्ट ख्याल आया, भहिया होते तो अम्मा परतन क्यों होती, इंजीनेर की मा होती वे, नौकरों की पल्टन पर राज करती, एहरवार की कोई बात कह रही थी ना तुम, अम्मा किस्सों में उन्हें बेहद रुची है, समझती है कि बिट्टों ने जब बात उठाई है तो बेमतलब नहीं होगी, मिसिस एहिवार की बहन का लड़का उनके आया हुआ है, सो, अकेला नहीं है अम्मा, एक लड़की भी साथ में है, कानपुर के बाजपे ही परिवार की है, लड़की के माने जहर खा लिया है, बाप को हार्ट अटेक हो गया है, दोनों अस्पताल में भरती है, लड़की का बड़ा भाई पिस्टॉल लेकर घूम रहा है कि या तो बेहन को वापस ले आएगा, या दोनों को मार देगा, फासी भी हो जाए तो परभा नहीं, मिसिस ए पहरवार बिचारी खूब रो रही थी, इतना गुड़ी लड़का है, बैंक में ऑफिसर है, बेहन की सारी आशाय उस पर टिकी हुई है, ये तो लड़की बगाने से पहले सोचना था न, उसमें बगाई नहीं है, अम्मा लड़की खुद उसके साथ आई है, वह कोई बच् लिखी हूँ, नौकरी कर रही हूँ, फिर भी पिछले 25 सालों से जोग धारण किये बैठी हूँ की नहीं, पर अम्मा की आखे मुझे तो शायद कभी देखती ही नहीं, अम्मा उस लड़की के माबा कौन है जानती हो, कौन, वही जो कभी तुमारी बहु और दमाद बनने व खबरदार, अम्मा दहारी, उस को लक्षनी, प्लीज अम्मा, अम्मा का पैतरा देखकर मैंने जबदस्ती उन्हें टोग दिया, क्योंकि जब वे गाली देने लगती हैं, तो ऐसी गालियां देती हैं कि कान बजने लगते हैं, खास कर सुश्मा के लिए तो उनके पास इन अ अक्षय कोश हैं, राजेश हर बार साफ पज जाते हैं, क्योंकि हत्या तो भईया की हुई है, मुझे भी किसी ने जिंदा लाश बना दिया हैं, उन्हें नजर नहीं आता, मेरे टोकने से अम्मा की धारा प्रवा गालियों पर तो ब्रेक लग गया, पर उनका बुदबुद तो पैदा होने से रही, इसलिए तो कहते हैं कि भगवान की घर तेर है, अंधेर नहीं, सच मुझे तो आज बड़ी तसल्ली हो रही है, कलेजे पर ठंडक पड़ गई है मेरे, जितना उसने मुझे रुलाया है, भोले ना तो उससे भी ज़्यादा उसे कल पाएंगे, मरते स चुप करानी की सामर्थे मुझे में नहीं थी, पूरी शाम उनका बड़बडाना जा रही था, रात खाना खाते समय भी खासे मूट में थी, बार बार कह रहे थी, तुझे अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए रुग गई, नहीं तो आज ठाकुर जी को हल्वा पुड़ी ख लाने का मन हो रहा था, कितने दिनों बाद उन्होंने एक अच्छी खबर सुनाई है, जी खुश हो गया, आज मेरी आत्मा को शामती मिली है, सालों साल मैंने आखों में रात काटी है, आज मैं चैन की नीन सूऊंगी, मुझे लेकिन रात बर नीन नहीं आई, फुरसत में ल अटके मन की बात कह डालती है, और मैं सभ्यता का मुखोटा ओड़े, बेवजय अपने में कुड़ रही हूँ, अपना ही इस्वां किसे दिखाना है मुझे, किसे रिज्धाना है, मैं खुल कर कहती क्यों नहीं, कि आज मेरे कलेजे पर भी ठंड़क पड़ी है, मेरी मारा रोश, आक्रोश, राजेश के लिए था, सुश्मा को तो मैंने कपका बरी कर दिया था, नीन नहीं आ रही थी, फिर भी दमसाधे पड़ी रही, करवट बदलते हुए भी डर लग रहा था, कमरे के दूसरे छोर पर अम्मा की चार पाई थी, बहुत दुनों बात चैन क की नीन सोई थी, सोचा अपनी खटर पटर से उनकी नीन क्यों खराब करूं, तीन बज़े तक मैंने किसी तरह सबर किया, फिर उतना ही पड़ा, मैंने बिलकुल आहिस्ता बिस्तर छोड़ा, दबे पाउं भी तर गई, बातरूम का दर्वाजा पानी का मटका बहुत धीरे स खोला और बंद किया, जरा भी आवाज नहोने थी, आवाज के डर से ही बिजली का स्विच तक नहीं दवाया, उसी तरह दबे पाउं लोटकर कमरे में आई, देखा, अम्मा की चातपाई खाली थी, और शायद वो बड़ी देर से खाली रही होगी, क्योंकि देर तक जागन उन्होंने पलट कर देखा, उनकी आखें डबडबाई हुई थी, शाम को उल्ला से दमकता हुआ उनका चेहरा बुझ सा गया था, क्या बात है, अम्मा नहीं नहीं आ रही, उत्तर में उन्होंने फिर शुन में नजर गड़ा दी, दूपती सी आवाज में बोली, सब किसमत क बात है लली, एक वो बेटा है जो घर की आनवान के लिए मरने मारने को तारू हो गया है, एक हमारे थे जो चुपचा पट्री पर लेट गए, ये भी ना सोचा कि अम्मा का बुढ़ापा कैसे कटेगा, मैं इस तब्द रह गई, अम्मा की पीट पर रखा मेरा हाथ बरफ हो गई, उन्रे सान्तुना देने का जरावी मन नहीं हुआ, क्योंकि पता था कि इन आसुँआ में से एक भी मेरे लिए नहीं है, मेरे लिए, मेरे उजड़े अतीत के लिए, मेरे सुने भविश्य के लिए, मेरे बिखरे सपनों के लिए, अम्मा कब रोई थिजो आज आज पक्का विश्वास होगे आपने को कि जिनके लिए तिल-तिल कर जी रही हूँ वे मेरी मा नहीं है वे तो भाया की मा है अपने बेटे की मा अभी आप सुन रहे थे मालती जोशी जी की लिखी हुई कहानी बेटे की मा अगर आपको मेरी कहानिया और प्रस्तुती दोनों ही ठीक लगती हूँ तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा धन्यवाद